मित्रों, अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आपसे आग्रह है कि True Media चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और हां, सब्सक्राइब बटन के बराबर में जो घंटी का निशान है उसे अवश्य दबाएं ताकि लगातार आपको वीडियो मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
अमृतसर में निरंकारी भवन पर हमला पाकिस्तान ने कराया था। पड़ोसी देश की खुफिया एजेंसी आइएसआइ ने इसके लिए खालिस्तान लिब्रेशन फोर्स केएलएफ के आतंकियों का इस्तेमाल किया था। पुलिस ने एक हमलावर बिक्रमजीत सिंह को 21 नवंबर को गिरफ्तार कर लिया। उसने घटना के समय सेवादार को गन पॉइंट पर लिया था। ग्रेनेड को उसके साथी अवतार सिंह ने फेंका था। बाद में दोनों बाइक से भाग गए। इस घटना में इस्तेमाल की गई बाइक बरामद कर ली गई है। बिक्रमजीत अमृतसर के सीमावर्ती गांव धारीवाल और अवतार सिंह चक मिश्री खां गांव का निवासी है। 18 नवंबर को अमृतसर में निरंकारी भवन पर हुए हमले में तीन लोग मारे गए थे और 21 घायल हुए थे। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने 21 नवंबर को मीडिया को यह जानकारी दी। उन्होंने कहा कि यह पूरी तरह से आतंकी घटना है, जिसे केएलएफ के आतंकियों ने अंजाम दिया। यह सब पाक की खुफिया एजेंसी आइएसआइ के इशारे पर हुआ। हमले में इस्तेमाल ग्रेनेड पाकिस्तान में ही तैयार हुआ था। हमलावरों की पहचान सीसीटीवी फुटेज से हुई। मुख्यमंत्री ने बताया कि दोनों ही हमलावर केएलएफ का प्रचार करते थे। दोनों का कोई आपराधिक इतिहास नहीं है। घटनास्थल अदलीवाल से बिक्रमजीत का गांव धारीवाल मात्र 9 किलोमीटर दूर है। यहां से घटनास्थल तक बाइक से 10 मिनट में पहुंचा जा सकता है। अवतार के गांव चक मिश्री खां की अदलीवाल से दूरी 23 किलोमीटर है। वहां से पाकिस्तान बॉर्डर लगभग 16 किलोमीटर दूर है। दोनों चक मिश्री खां में कई बार मिले और योजना तैयार की। मुख्यमंत्री ने दावा किया कि आरएसएस, शिवसेना व डेरा सच्चा सौदा के नेताओं की हत्या के मास्टरमाइंड व केएलएफ चीफ हरप्रीत सिंह हैप्पी ने हमलावरों को हैंड ग्रेनेड मुहैया करवाया था। पूछताछ में बिक्रमजीत ने बताया कि तीन नवंबर को अवतार ने उसे बुलाया और एक असाइनमेंट पर चलने के लिए तैयार रहने को कहा। उन्होंने 4 नवंबर की सुबह साढ़े चार बजे मजीठा हरियाणा लिंक रोड पर एक शीशम के पेड़ के नीचे से एच जी चौरासी ग्रेनेड हासिल किया। इसे मिट्टी के नीचे दबाया गया था। हमले के बाद दोनों अवतार के घर चकमिश्री खां गए, जहां अवतार ने विक्रम से पिस्तौल वापस ले ली और हुलिया बदला।
मित्रों, अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आपसे आग्रह है कि True Media चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और हां, सब्सक्राइब बटन के बराबर में जो घंटी का निशान है उसे अवश्य दबाएं ताकि लगातार आपको वीडियो मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।